इस वीडियो में दी हुई जानकारी इंटरनेट से ली गई है, हम इस वीडियो में किसी भी दवाई का प्रचार नहीं करते, किसी भी दवाई को इस्तमाल करने से पहले एक बार डॉक्टर से जरूर सलाह ले, अगर आप इस वीडियो को देखकर किसी दवा का उपयोग करते है और आपको कोई side effect होता है तो उसमें हमारी कोई जम्मिदारी नहीं होगी Clonid GM cream bacteria और fungus जैसे सूक्ष्म जीवों के कारण होने वाले तवचा के संक्रमन के इलाज के लिए इस्तेमाल की जाने वाली दवाओं से मिलकर बना है यह सूक्ष्म जीवों को पैदा करने वाले संक्रमन के विकास को मारता है और रोकता है जिससे संक्रमन साफ हो जाता है और लक्षनों से राहत मिलती है यह उन रसायनों की रहाई को भी रोकता है जो खुझली, लालिमा और सूजन जैसे लक्षन पैदा करते हैं इसलिए यह दवा इन संक्रमनों के कारण होने वाली सूजन से राहत देती है आपको क्लोन जी एम क्रीम का उप्योग तब तक करना चाहिए जब तक यह निर्धारत किया गया हो भले ही आपके लक्षन गायब हो जाएं, अनितावे वापस आ सकते हैं आप जिस प्रकार के संक्रमन का इलाज कर रहे हैं, उसके आधार पर यह कई सप्ता हो सकता है आपका संक्रमन पूरी तरह से ठीक हो जाने के बाद भी, लक्षनों को वापस आने से रोकने के लिए आपको इसे कभी-कभी लगाना पड़ सकता है यह दवा केवल बाहरी उपयोग के लिए है अपने चिकित्सक द्वारा सलाह के अनुसार इसे खुराक और अवधी में प्रयोग करें उपयोग करने से पहले निर्देशों के लिए लेबल की जाँच करें प्रभाविक शेत्र को साफ करके सुखाले और क्रीम लगाएं लगाने के बाद अपने हाथ धोएं जब तक की हाथ प्रभाविक शेत्र न हो क्लोन जी-म क्रीम तीन दवाओं का एक मिश्रन है क्लोबेटासोल, जेंटामाइसिन और माइक्रोनाजोल जो तवचा के संक्रमन का इलाज करते हैं क्लोबेटासोल स्टेरोइड दवा है यह कुछ रासायनिक संदेशवाहकों यानि की प्रोस्टाग्लेंडन्स के उतपादन को रोकता है जो तवचा को लाल, सूजे हुए और खुजलीदार बनाते हैं यह लक्षणों से अस्थाय राहत प्रदान करता है जींतामाइसेन एक एंटीबाओोटिक है जो महत्वपून कार्यों को करने के लिए जो फंगस को खुद के लिए सुरक्षा कवच बनाने से रोक कर उनके विकास को रोकता है वीडियो को पूरा देखने के लिए धन्यवाद अगर आपको ये विडियो अच्छी लगी हो, तो इसे लाइक करें, अगर आपने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है, तो चैनल को सब्सक्राइब करके, नोटिफिकेशन बेल को, टन अन अल नोटिफिकेशन पर सेट करें, धन्यवाद.